सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूं पेशे से हिंदी और योगा टीचर। प्यारे बच्चों और प्यारे दर्शकों, यह जरूरी सूचना और वीडियो उन सभी बच्चों के लिए जिन्होंने CUET B.Ed entrance exam भरा है, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी से, लेकिन जिनका कि बीएड का जो कोड है वो है PGQP01, ठीक है। अब इसके संदर्भ में मैंने वीडियो बनाया था सिलेबस को लेके, क्योंकि मेरे पास अभी भी बच्चों के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि मैम क्या CUET B.Ed का सिलेबस है हिंदी का वो चेंज हो गया है। कुछ बच्चों के प्रश्न आ रहे हैं कि मैम इसमें Negative Marking कितनी होगी इत्यादि। तो बच्चों अ, मैंने क्या किया है कि ऑलरेडी आप लोगों के साथ सिलेबस शेयर किया था, 3 जून को मैंने वीडियो बनाया था, तो उसका जो सिलेबस है और जो आज मैं सिलेबस आपसे शेयर कर रही हूँ उसमें थोड़ा अंतर है, ठीक है। तो यानी कि जो CUET वाले हैं उन्होंने PGQP01 का जो कोड, जो भी बच्चे B.Ed entrance exam दे रहे हैं उनका जो सिलेबस है वो बिल्कुल अलग है। तो जिन भी बच्चों का बीएड का, मेरे ख्याल से जो हेमंती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय, उनका स्पेशली ये कोड है और उनके लिए ये सिलेबस है, ठीक है। इसके साथ साथ जिसका भी ये कोड है उनका सिलेबस ये होने वाला है। हालांकि जो मैंने पहले सिलेबस शेयर किया था एनटीए की वेबसाइट के अनुसार, वो सिलेबस है मेरे सामने अभी, पार्ट ए था और पार्ट बी था, उसमें आएगा language English and Hindi. Part B में था कि डोमेन नॉलेज, उसमें आया था आपका teaching aptitude, social science, mathematics and science. लेकिन अगर आप, अ, एनटीए की वेबसाइट को अब खोलेंगे ना, तो आप देखेंगे कि एनटीए ने हर कोड के हिसाब से, हर सब्जेक्ट के हिसाब से और हर एग्जाम के सा-, हिसाब से अलग-अलग सिलेबस अपनी वेबसाइट पे डाल दिए। तो अगर आपको भी ये पीडीएफ चाहिए बच्चों तो आप भी खोल लीजिए, ठीक है, cuet.nta.nic.in। तो ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे भी शेयर कर दूंगी, ठीक है। और ये लिंक का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें भी लिंक दे दूंगी कि CUET के, जहां से आप इसे चेक कर सकते हैं। तो देख लेते हैं कि सिलेबस में क्या-क्या फेरबदल हो गए, क्योंकि कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि जीके पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, तो अभी इन्होंने जीके भी डाला है इसमें, ठीक है, जबकि पहला वाला जो सिलेबस था उसमें जीके कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो देख लेते हैं बच्चों कि क्या-क्या आपने पढ़ना है CUET B.Ed entrance exam 2022 के बच्चे PGQP01 वाले कोड, ठीक है। चलिए, सबसे पहला है टीचिंग एप्टीट्यूड, यानी कि इसमें टीचिंग एप्टीट्यूड से संबंधित क्वेश्चंस आएंगे। अब जो बच्चे BA, simple BA BCom किए, जिन्होंने कभी पढ़ाया ही नहीं है, उनको कैसे पता चलेगा कि टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस क्या होते हैं, कैसे होते हैं, है ना। तो थोड़ा सा मैं जानकारी आपको दे देती हूँ बच्चों कि टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चन इस प्रकार से आते हैं, यानी कि ये क्वेश्चंस होते हैं आपके शिक्षण पद्धति से के लेकर कि भविष्य में आप कितने अच्छे टीचर बन पाएंगे, ये आपके, अ, क्वेश्चंस आते हैं, मतलब कंडीशनल बेस और बिहेवियर बेस, यानी कि आप एज ए टीचर कैसे रिएक्ट करेंगे बच्चे की सिचुएशन में। उदाहरण के लिए मैं आपको बताती हूँ कि मान लीजिए कि आप एक कक्षा के टीचर हैं, कक्षा 5 के टीचर हैं, आपका बच्चा होमवर्क करके नहीं आया, तो आप एज ए टीचर क्या करोगे? आपके पास इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। आप एज ए टीचर क्या करोगे? तो चार ऑप्शन होंगे कि आप बच्चे को प्रिंसिपल के पास ले जाओगे, दूसरा ऑप्शन होगा कि बच्चे की कॉपी में नोट लिख के पेरेंट को इन्फॉर्म करोगे, तीसरा ऑप्शन होगा कि बच्चे को क्लास से बाहर खड़ा कर दोगे, और चौथा ऑप्शन होगा कि आप बच्चे से बात करोगे, उसके काउंसलिंग करोगे और जानने की कोशिश करोगे कि उसने होमवर्क क्यों नहीं किया। तो बताओ एज ए टीचर कौन सा ऑप्शन सही है? भाई चौथा ऑप्शन सही है ना, कि टीचर का काम क्या होता है कि बच्चे की प्रॉब्लम को सॉल्व करना, है ना, उसके बिहेवियर को समझना। ये नहीं होता कि बच्चे जो किताब में लिखा है वो आपने पढ़ा दिया, वो तो पढ़ाई आजकल यूट्यूब में भी होती है। तो टीचिंग एप्टीट्यूड में इस प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे, बिहेवियर और कंडीशन बेस्ड और सिचुएशन बेस्ड, कि एज ए टीचर आप क्या करोगे, ठीक है। तो ये आपको मैं जस्ट एक नॉलेज मैंने आपको दे दिया। दूसरा है GK related to school, education, books, films, institution, awards. तो देखिए जो जीके आपका पिछले एक साल में जो भी हुआ है शिक्षा के क्षेत्र में, किताबें, फिल्म, इंस्टीट्यूशन, अवार्ड्स जो भी आपको मिले हैं वो सब आप पढ़ लीजिएगा। मैथमेटिक्स आएगा तीसरा, यानी कि अप टू टेंथ लेवल की मैथ्स इसमें आएगी PGQP01। अब बच्चों के प्रश्न ऐसे होंगे कि जो बीए वाला बच्चा होगा वो कहेगा कि मैम मैंने तो आ, मेरी तो मैथ्स थी नहीं, तो क्या मेरे पास भी वो क्वेश्चन आएगा? तो जहां तक मेरा अनुमान है बच्चों, अब इन्होंने कोड एक ही दिया है, इन्होंने आ, जो क्वेश्चन पेपर होगा वो भी कॉमन बन के आएगा। बट होगा क्या कि हो सकता है कि क्वेश्चन जैसे 200 आएंगे और 200 में से चॉइस होंगी कि आप टॉप 100 आप चूज करें जो आपको आते हैं, ठीक है। तो उसमें जो मैथमेटिक्स का लेवल होगा हो सकता है वो टेंथ लेवल का भी होगा, अप टू एट्थ लेवल का भी होगा और सिक्स्थ लेवल का। ये मैं अनुमान लगा रही हूँ, बट आप ये मत समझिए कि जो मैं कह रही हूँ जो मैं कह रही हूँ वही सच होगा। लेकिन मैं एक कंडीशनल बेस होती थी कि ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि क्योंकि इसमें हर वर्ग के बच्चे बैठेंगे, कॉमर्स वाले भी बैठेंगे, बीए वाले भी बैठेंगे और साइंस वाले भी बैठेंगे। दूसरी बात मैं आपको ये बता दूं कि बच्चों के प्रश्न होते हैं कि मैम जो कॉमर्स वाले बच्चे होंगे कि मैम हमारी मेरिट किसके साथ बने, बनेगी, हमारा कंपटीशन किसके साथ होगा। वही साइंस वाले बच्चों की तो मैथ्स बहुत अच्छी होती है, अब हम क्या करेंगे। तो कॉमर्स वाले बच्चों को मैं बता दूं कि आपका जो कंपटीशन होगा, आपकी जो मेरिट होगी वो आर्ट्स वाले बच्चों के साथ बनेगी, ठीक है। तो साइंस वाले बच्चों की मेरिट अलग बनेगी, ठीक है। दूसरा है फोर्थ, साइंस एंड एनवायरनमेंट में। तो साइंस विज्ञान में जो भी हो रहा है और हमारे बात एनवायरनमेंट में जो भी हो रहा है पिछले एक सालों में, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके आएंगे। ये करंट अफेयर्स भी हो सकते हैं और इन्हें आप जीके के क्वेश्चंस भी समझ सकते हैं, ठीक है। सोशल साइंस के क्वेश्चन, अब सोशल साइंस की अगर मैं बात करूं बच्चों तो देखो मैं खुद सोशल साइंस की टीचर रह चुकी हूँ, मतलब मैंने बीएड किया है, मेरे जो सब्जेक्ट थे वो इंग्लिश, पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी थी। तो जितने भी मैंने कॉम्पिटिटिव एग्जाम देखे हैं ना, मैंने ये देखा है कि उसमें जो आज़ादी का मूवमेंट और जो वर्ल्ड वार के क्वेश्चन थे ना, वर्ल्ड वार फर्स्ट और सेकंड, उससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। तो जो बच्चे अभी जिनके पास जितना भी टाइम बच गया ना, वो कुछ नहीं भी पढ़ रहे हैं, तो जो हमारी नेशनल इंडिपेंडेंस थे उसे पढ़ लीजिए, और जो आपके world war first and second थे इससे तो क्वेश्चंस 101% आते ही आते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आता है आपका arts, music, yoga and theatre and sports. तो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आएंगे कि योगा के क्षेत्र में क्या हो रहा है, थिएटर्स में क्या हो रहा है, स्पोर्ट्स, ये आपका सिलेबस होगा। तो ठीक है बच्चों, PGQP01 वाले बीएड वाले कोड वाले सुन लीजिए, ये आपका सिलेबस है, ये आपको पढ़ना है। अब जो बच्चे मुझे पूछ रहे थे हिंदी आएगी या नहीं आएगी, हिंदी वगैरह तो इन्होंने कुछ मुझे दिख नहीं रहा है इसमें, I don't know कि आएगा या नहीं आएगा। आप भी देख लीजिए, सामने बिल्कुल पीडीएफ है, आप खुद भी इस पीडीएफ को चेक कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी इंग्लिश के तो कुछ भी उन्होंने लिखा नहीं है, क्वेश्चन पेपर में अगर आ जाएगा तो वो I don't know कि क्या हो सकता है, लेकिन जो सिलेबस इन्होंने अपडेट किया है अपनी वेबसाइट पे वो यही कहता है, ठीक है। तो इसके हिसाब से भी आप तैयारी कर लीजिए। इंग्लिश हिंदी तो देखिए अपने सब्जेक्ट हैं, वो तो आप ज़्यादा तैयारी नहीं भी करेंगे तो बेसिक आएगा, अगर आएगा भी आएगा, लेकिन ये आपका मेन सब्जेक्ट होगा, ठीक है। तो यही जानकारी बच्चों में आज के वीडियो में आपको देना, देने वाली थी बीएड के बच्चों के लिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। इस वीडियो को देखने के बाद, सुनने के बाद भी अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। एक चीज और बोलना चाहूंगी कि इसमें Negative Marking होगी। Negative Marking जो होगी वो होगी आपकी एक नंबर की। कैसे होगी? जैसे उदाहरण के लिए प्रत्येक सही प्रश्न के उत्तर देने पे मिलेंगे आपको चार अंक, और मान लीजिए आपके चार क्वेश्चन आए तो फोर फोर जा क्या हो गया सिक्सटीन। लेकिन अगर आपके तीन प्रश्न सही है और एक गलत है तो आपके कितने नंबर काटे जाएंगे? केवल।